नमस्कार दोस्तों, Gharelu Techniques में आप सभी का स्वागत है। यहाँ तक ये देखिए हम बना के ले लिए हैं। अब आगे हमें कैसे बनाना है दोस्तों, यहाँ तक हमने फंदे बुन के ले लिए हैं। आगे का doormat बताएंगे आप लोगों को शुरू से। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों। चलो यहाँ से फिर से हम शुरू से बताएंगे। एक, दो, ये हम फंदे डाल रहे हैं। जिस तरह से हमें फंदे डालना चाहिए हम फंदा डालना शुरू कर दिए। जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हम दबाते जाएंगे और आगे बुनते जाएंगे। इस सिलाई को हम इसी तरह से इसको पूरा कर लेंगे दोस्तों। इस doormat को हम बत्तीस फंदे डाल के ले लिए। इस तरह से ये देखिए बत्तीस फंदे डाल के ले लिए हैं इस तरह से पहली सिलाई। अब यहाँ से हम फिर से बुनेंगे शुरू से। आगे हमें कैसे बनाना है यहाँ तक देखिए। यहाँ से यहाँ तक हम फिर से सिलाई पूरा कर लेंगे, दूसरी सिलाई। इस तरह से हम इसको पूरा करके फिर आगे दिखाते हैं आगे हमें कैसे बनाना है। ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई पूरा कर लिया। ये सिलाई लास्ट हो गई। अब हम आगे बनाएंगे। यहाँ से ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को आगे ले लिया, दो, दो फंदे हम इस कलर से कर दिए। अब धागे को आगे ले लेंगे। अब इसके बाद हम दूसरा कलर लगाएंगे यहाँ से। ये देखिए ये दूसरे कलर से बुनेंगे यहाँ से। अब यहाँ से हमारी डिज़ाइन बनना शुरू हो गया दोस्तों। आप भी इस वीडियो को देखना, कमेंट में भी बताना आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी और ये डिज़ाइन कैसा लगा। इसी तरह से बुनते बुनते इस तरह से ये देखिए लास्ट में आ गए। लास्ट का एक फंदा हम छोड़ देंगे यहाँ और धागे को पलट लिए। फिर आगे की साइड हमें इसी तरह से बुनना है। ये देखिए एक फंदा हम छोड़ देंगे किनारे की साइड और यहाँ से दूसरी तरफ हम इस तरह से सीधा सीधा बुन लेंगे। बुनते बुनते हम लास्ट में आ गए। इस तरह से ये देखिए सीधी तरफ ये धागे को पीछे किए, इसके बीच में से दूसरा धागा आगे ले आए और ये दो फंदे हम इस तरह से इसको बुन लेंगे। ये देखिए अब यहाँ से देखिए दूसरी बार दूसरी सिलाई, ये पहला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे। धागे को आगे लिया, दो, दो फंदे बुन लिया, उल्टी साइड है। ये तीसरा फंदा भी हम इसी कलर से बुन लेंगे। ये देखिए दो तीन, तीन फंदे बुन लिए। अब इस धागे को आगे कर लिए, आगे का फंदा अब हम सेम कलर से बुनेंगे और इस सिलाई को इसी तरह से पूरा करते जाएंगे। इस तरह से बुनते बुनते हम लास्ट में आ गए। लास्ट का एक फंदा दूसरी बार भी छोड़ देंगे, दूसरा फंदा। पहली बार एक फंदा छोड़ा था, दूसरी बार हम दो फंदे छोड़ दिए। इस तरह से धागे पलट के आगे की साइड हमें बुन लेना है। बहुत ही सुंदर डिजाइन है दोस्तों, आप भी घर बैठे देख के इस वीडियो को सीख सकते हो, बना सकते हो।
अगर हमारे चैनल पर नए हो दोस्तों तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। कमेंट में भी बताना आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी। साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर देना जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। आगे हमें फिर से इसी तरह से बुनना है। दो, तीन, एक फंदा एक्स्ट्रा ले लेंगे, चार। ये देखिए पिछली बार तीन फंदे लिए थे, अब की बार चार फंदे। इसी तरह से हमें इस साइड एक एक फंदे हर सिलाई में लेते जाना है और आगे हमें सेम कलर से ही बुन लेना है। इस तरह से ये देखिए लास्ट में आ गए। लास्ट का एक फंदा फिर से हम छोड़ देंगे और धागा पलट के आगे की साइड हमें बुन लेना है। चलो अब हम इस कली को पूरा करके फिर आगे कैसे बनाना है दिखाती हूँ। ये देखिए आगे हम इस तरह से बना के ले लिए हैं। इस तरफ हमने एक एक फंदे हर सिलाई में लेते गए हैं अंदर की साइड। ये देखिए इस तरह से फंदे ले लिए थे और इस तरफ हमें एक एक फंदे, एक दो तीन, इसी तरह से हमने फंदे छोड़ते गए। यहाँ बीच तक हमने फंदे छोड़ दिए हैं, यहाँ तक हमने फंदे छोड़ा है और उस साइड से भी हम इस साइड से हम एक एक फंदे लेते गए हैं। यहाँ बीचों बीच अब हम यहाँ बंद कर दिए। आगे हमें कैसे बनाना है दोस्तों, आगे देखिए। ये पहला फंदा उतार लिए, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। इसी तरह से ये फंदे हम बुनते जाएंगे। सारे फंदे हम बुन के इस सिलाई में ले लेंगे। और इसे देखिए ये यहाँ तक हम बुन लिए, एक फंदा हमारा बच गया। अब इसे हम दूसरे कलर से बुनेंगे। इस तरह से ये देखिए दूसरे कलर से बुन लिया। और आगे हम ये जो बीचों बीच फंदे छूटा था दो और एक इस साइड से फंदे ले लेंगे, दो हो गया। ये तीसरा फंदा, तीसरा फंदा भी हम इस कलर से बुन लेंगे। ये देखिए तीन हो गया, पहले एक था अभी तीन हो गया। अब धागे को पलट के आगे की साइड ये देखिए सीधी तरफ हमें इस तरह से सीधा सीधा ही बुन लेना है। तीनों फंदे हम बुन लिए। अब धागे को पीछे करेंगे, इसके बीच में से दूसरा धागा आगे ले आएंगे और इस कलर को हम इसी तरह से इसको पूरा कर लेंगे इस सिलाई को। अब यहाँ से दूसरी बार देख लीजिए, इस तरह से हम पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को आगे ले लेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह, इस सिलाई को हम पूरा करते हुए बीच में आ गए। ये देखिए, एक फंदा हम फिर से दूसरे कलर से बुन लेंगे। इस तरफ़ से एक फंदे ले लिए। अब बीच का, अब इस तरफ़ हमें जाना है। बीच का एक, दो, तीन तीन फंदा पहले से था, अब एक इधर से ले लिया। टोटल कितने फंदे हो गए? पांच फंदे हो गए। पहले तीन था, एक इधर की साइड, एक उधर की साइड, दोनों तरफ से बढ़ गए तो पांच फंदे हो गए। अब यहाँ से पलट लेंगे इस तरह से। देखिए सीधी तरफ हमें सीधा सीधा ही बुन लेना है। दोनों साइड से हमें एक एक फंदे करके यहाँ से यहाँ तक पूरा कर लेना है। यहाँ भी हम एक एक फंदे लेते जाएंगे इस तरफ भी, और सीधी तरफ हमें सीधा सीधा ही बुनना है। ये पांच फंदे हम इसी तरह से बुन लेंगे और धागे को पीछे करके इस तरह से ये सिलाई भी हम पूरा कर लेंगे। आगे अब हम कैसे बनाएंगे दोस्तों, आगे देखिए। अब यहाँ तक ये देखिए बना के ले लिए, इस तरह से देख लीजिए। यहाँ भी हम एक एक फंदे लेते गए थे इस तरफ, और इस तरफ भी हम एक एक फंदे लेते गए थे। इस तरह से हमारा ये पूरा हो गया, ये डिजाइन और ये कली। अब देखिए यहाँ तक हम बना के ले लिए इस तरह से। ये देखिए कली बन के तैयार है, कितनी सुंदर कली बनी है दोस्तों। आप भी इस doormat को बनाइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस तरह से ये देखिए एक एक फंदे लेते गए थे, इधर हम एक एक फंदे छोड़ते गए थे। इस तरह से हमें बना लेना है। ये सिलाई हमारी जिस तरह से हम फंदे डाल के लिए थे उसी तरह से ये पूरा हो गया इस कली को। आगे की कली भी हमें इसी तरह से बना लेना है। ये doormat पूरा हो गया दोस्तों। इस तरह से आगे देखिए दो फंदे को हम एक फंदे करके और फिर से इसी सिलाई में डाल देंगे। ये सारे फंदे हम इस तरह से उतारते जाएंगे और जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हम दबाते हुए इसे हम पूरा कर लेंगे। ये doormat आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर।